नमस्कार दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर दारू पीते हुए या लिकर कंजम्पशन करते हुए आप अगर गाड़ी चला रहे हैं तो क्या होगा आपका? ये तो देखो यार, कल्चर आजकल बहुत ही गलत हो गया है कि लोगों को ड्राइव करते समय वो हाथ में बियर, विस्की और वोडका और कुछ नए नए पदार्थ, नशीले पदार्थ यूज़ करते हुए, पीते हुए गाड़ी चलाने की आदत हो रही है, जो कि कतई गलत है, क्योंकि आप अपनी ज़िंदगी तो खतरे में डाल ही रहे हो, आप उस इनोसेंट इंसान जो कि रोड के साइड में चल रहा है उसकी भी ज़िंदगी खतरे में डाल रहे हो। तो इसके अगेंस्ट कुछ लॉज हैं, उन लॉज को आज हम देखते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। और बैसाखी की सेलिब्रेशन पे, बैसाखी की सेलिब्रेशन पे आपको Judiciary के महापैक पे, जी हाँ, Judiciary के महापैक पे आपको महा ऑफर मिल रहा है, तो देरी बिल्कुल भी ना करें आप। जहाँ पे आप कोई भी Judiciary का महापैक या कोई भी पैक, कोई भी कोर्स आप एनरोल कर सकते हैं at a very reasonable price. यहाँ पे आप कोई भी कोर्स, अगर आप कोड लगाते हैं वाई सेवन ज़ीरो सेवन, तो आपको कोई भी कोर्स बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये में एप्लीकेबल होगा। बारह हज़ार चार सौ निन्यानवे में आपको ये कोड लगाते ही एक हज़ार रुपये और सस्ता हो सकता है। ये अगर आप ये कोड लगाओगे ना तो आपको यही कोर्स, सेम कोर्स, जी हाँ सेम कोर्स आपको ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये मिल जाएगा, मगर ये बस लिमिटेड टाइम के लिए है, तो देरी बिल्कुल भी ना करें। चलिए अब देखते हैं ड्रंक ड्राइविंग के बारे में। एनी पर्सन, किसी भी पर्सन के, लड़का हो या लड़की, उसके बॉडी में अगर तीस एम एल, तीस मिलीग्राम, तीस मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल ऑफ ब्लड, सौ एम एल ऑफ ब्लड में तीस मिलीग्राम से ज़्यादा का अगर अल्कोहल पता चला, कौन टेस्ट करता है? एनालाइजर, ब्रेथ एनालाइजर टेस्ट करता है, जिससे पता चल जाएगा कि उसके बॉडी में कितना अल्कोहल है अभी। The same also applies to any person who is under the influence of any drug. अगर कोई ड्रग्स भी ले रखा है तब भी गलत है। दारू, drugs, they all fall into the same criteria, because ये आपके एक्शंस पे कंट्रोल कर लेते हैं, आपको पता नहीं होता है कि आप क्या कर रहे हो, और बहुत बार गाड़ी सीधे चलते चलते बाएँ हो जाती है, नहीं तो सीधी चलते चलते ऐसे हो जाती है। वो क्यों होता है? क्योंकि आपका जो ब्रेन है वो फंक्शन काम, वो फंक्शन करना रुक जाता है। और if you are driving a car, if you are driving a car और अ बाइक और अ कार और एनी ट्रक, कुछ भी, कोई भी vehicle, you have to be very very conscious about everything which is surrounded. क्योंकि आप तो होश में भी चला रहे हो तो तब लोग धक्का मार देते हैं, यहाँ पे तो आपको होश नहीं है। तो उस रीजन से आपको हमेशा सोबर गाड़ी चलानी चाहिए।
लीगल ड्रिंकिंग एज क्या होती है? इंडिया में हर स्टेट में अलग-अलग लीगल ड्रिंकिंग एज है, कहीं पे 18 है, कहीं पे 25 है। जैसे कि कहीं कहीं पे बैंड भी है, बिहार में बैंड है। For instance like Goa, Himachal, Karnataka and others have a legal drinking age of 18 साल, वहाँ पे 18 साल का है। दिल्ली, हरियाणा और अदर स्टेट से 25 है, असम में 21 है। तो वैरी करता है, हर स्टेट में अलग-अलग ड्रिंकिंग एज है। एक सिमिलर एज, एक सेम एज नहीं रखा गया है कि इसी एज में इंडिया का कोई भी आदमी ड्रिंक कर सकता है। Drunk driving punishment under section 185, section 185 motor vehicle act 1988 में ये बोला गया है कि एक ये क्रिमिनल ऑफेंस है। As per the motor vehicle act, driving by a drunken person और by a person under the influence of drugs, drugs और लिकर दोनों को सेम बात है, punishable for the offence with imprisonment of up to 6 months, 6 महीने या तो 2000 रुपए या तो दोनों की सजा हो सकती है, जेल हो सकती है भाई साहब, जेल, ठीक है। सेकेंड और सब्सिक्वेंट, फिर से आपने यही कार्य करा तो 3 साल और नहीं तो आपको 3000 रुपए तक की फाइन हो सकती है, ठीक है, क्लियर है। तो ऐसा दारू पी के गाड़ी नहीं चलाना भाई साहब, जेल हो जाएगी, जेल हो जानी है। The Union Cabinet chaired by Prime Minister Shri Narendra Modi has given its approval to the Motor Vehicle Amendment Bill 2016. इस अमेंडमेंट में क्या किया गया है कि रोड सेफ्टी के लिए हमने कुछ नए फाइन्स और पेनल्टी लेके आए हैं। पेनल्टी क्या है? ड्रंक ड्राइविंग के लिए जो पेनल्टी थी 2000 रुपये, उसे 10,000 कर दिया कि ये लो, दारू पी के गाड़ी चलानी है ना, ये लो, बाइक चला रहे हो दारू पी के, ये लो, कार चला रहे हो दारू पी के, ये लो, 2000 रुपये फाइन था ना, 10,000 दोगे। क्यों? It is known as a deterrent theory. Deterrent, deterrent मतलब डराने का थ्योरी। आपको पहले डरा दिया जाता है कि भाई साहब अब तो मत करो यार, अब तो मत करो। ये बोलते हैं ना, दारू पी के लोग बोलते हैं आज तो गाड़ी तेरा भाई चलाएगा, तो भाई मत चला, मत चला, फाइन लग जाएगा, जेल हो जाएगी, 3 साल तक की हो सकती है। तो इन चीज़ों से प्रिकॉशन ले। और ये एक सिंपल सा फंडा होता है कि आपकी जान आपके हाथ में है, आपकी लाइफ आपके हाथ में है, so do not risk it for a bottle of beer, for a bottle of wine, for a bottle of whiskey, for a bottle of scotch, for a bottle of vodka, or for a bottle of anything which is injurious to your health. Be safe, be cautious, be smart. Thank you.